Hello my dear students, देखिए आज 12th class की physics, 5th chapter और आज lecture number 2nd और आज का topic है चुम्मक की चेत्र देखिए पिछले lecture में हमने चुम्मक के बारे में पढ़ा था, तो आज हम चुम्मक की चेत्र पढ़ने जा रहे हैं, that is magnetic field देखिए हमने देखा था, electrostatics में कि बैद्दुत आवेस के चारों और एक ऐसा चेत्र होता था, जिसमें कोई अन्य आवेस, आकर्षण या प्रतकर्षण बैद्दुत बल का अनुभव करता था, उस चेत्र को हम बैद्दुत चेत्र कहते थे, ठीक उसी तरीके से चुम्मक के चारों और भी एक ऐसा चेत्र होता है, जिसमें उसका चुम्मकी प्रभाव अनुभव किया जाता है, और उसमें कोई अन्य चुम्मकी पदार्थ एक बल, चुम्मकी बल का अनुभव करता है, जिसे उस चेत्र में अगर हम एक कमपास बॉक्स ले जाएं, चुम चुम्मक ये छेत्र तो अगर इसको मैं डिफाइन करना चाहूं तो इस तरीके से लेख सकता हूं कि किसी चुम्मक के चारों और का वह छेत्र जिसमें उसका चुम्मक ये प्रभाव उसका चुम्मक ये प्रभाव अनुभव किया जा सकता है अनुभव किया जा सकता है चुम्मक ये छेत्र या उस चुम्मक का उस चुम्मक का चुम्मक ये छेत्र कहलाता है ये वाता भी मैंने समझाई थी अब मैंने हांस को लिख दिया है चुम्मक की प्रभाव का अर्थ है कि मेंगनेटिक इफेक्ट यानि वो अन्य पदार्थों को अपनी और आकर सित्थ कर सकती है जितने छेत्र में यानि चुम्मक की बल लगा सकती है वहीं तक उसका हम चुम्मक की प्रभाव अनुभव कर पाएंगे जहां तक उसका छेत्र होगा तो इस चुम्मक की छेत्र को बच्चों हम देख नहीं सकते ये कोई दिखाने की चीज नहीं है जैसे ये कोई मैंनेट रखी हुई है नॉर्थ पोल और साथ पोल इसका जो चुम्मक की छेत्र है उसको हम देख नहीं सकते केवल अनुभव कर सकते हैं कि कहां तक ये अपना प्रभाव कहां तक ये चुम्मक की बल लगा सकती है कितने space में, कितने आकास में, कितने छेतर में ये चुमकी बल लगा सकती है किसी दूसरे चुमकी पदार्थ पर वही उसका चुमकी छेतर है तो बच्चो इस चुमकी छेतर को हम कैसे प्रदर्शित करें उसके लिए फेराडे ने चुमकी छेतर रेखाओं की संकल्पना की एक चुमकी छेतर रेखाओं का कॉंसेप्ट दिया था तो अब इसके बाद अगला टॉपिक हम पढ़ेंगे चुमकी छेतर रेखाओं तो चुमकी छेतर रेखाओं क्या है बच्चो वो इस चुमक के, चुमक चाहे किसी भी सेप की हो, किसी भी चुमक की बात कर रहे हैं, चाहे वो धारवाही परनालका हो, धारवाही परनालका भी एक चुमक की भाती विवार करती है, चाहे वो दंड चुमक हो, चाहे वो यू सेप भी चुमक हो, कैसी भी चुमक हो, हर चुमक कफना एक चुम्मकी छेत्र होगा जिसको हम देख नहीं सकते के वलनभव कर सकते हैं तो इसको दिखाना एक प्रदर्सित करना है उसके चुम्मकी छेत्र को तो वह काम किस की सथासे करेंगे चुम्मकी छेत्र रखाओं की साथा से तो पहले बच्चो गरइक disp colo लें फिर मैं आगे बढ़ता हूं चुम्मकी छेत्र रेखाओं की तरफ तो बच्चो अब हम पढ़ेंगे चुम्मकी छेत्र रेखाओं देट इस magnetic field lines तो magnetic field lines एक माध्यम है एक जरिया है चुम्मकी छेत्र को प्रदर्शित करने का ठीक है बास्तिकता में चुम्मकी छेत्र रेखाओं कोई चीज नहीं है मलब ऐसा नहीं है कि चुम्मकी छेत्र रेखाओं का कोई छेत्र रेखाओं होती है तो चुम्मकी छेत्र रेखा केवल एक परिकल्पना है चुम्मकी छेत्र को प्रदर्सित करने की, तो कैसे डिफाइन करेंगे बच्चों, कि चुमकी छेत्र में खीँचे गए, वे कालपनिक, अभी मैंने कहता एक कलपना है, वे कालपनिक निसकोण वक्र, जिसके किसी भी बिन्दू पर, जैसे हमने एक कालपनिक निस्कौन बक्र खींचा तो फिर हम दुबारा स्टार्ट करते हैं कि चुमकी छेतर रेखा क्या होगी चुमकी छेतर रेखा का जो कॉंसेप्ट है चुमकी छेतर रेखा कहां होगी बच्चो चुमकी छेतर में जहां चुमकी छेतर नहीं होगा वहां चुमकी छेतर रेखा की ह वल चुमकी छेत्र में ही की जा सकती है तो चुमकी छेत्र में खींचे गए वे कालपनिक निस्कोंड बक्र हैं जिसके किसी भी बिन्दु पर खींची गई इस पर्स रेखा उस बिन्दु पर चुमकी छेत्र की दिसा को प्रदर्शित करती है तो यह रही बच्चो परिभासा definition चुमकी च्छेत्र रेखाओं की तो बच्चों मैं हाँ definition लिख देता हूँ आपके साथ साल लिखता हूँ तो वीडियो लेंदी होता है अभी जो बात मैंने समझाई थी वो उसको मैं हाँ या इस तरीके से भी कह सकते हैं चुमकी च्छेत्र को प्रदर्शत करने का ही एक जरिया है चुमकी च्छेत्र रेखा तो हम अलग-अलग सब्दों में उसको परवासित कर सकते हैं तो अभी मैं यहाँ पर एक परवासा लिख देता हूँ जिसको आप नोट करेंगे तो बच्चो मैंने ये definition लिख दिया है magnetic field lines की एक बार चेक कर लेते हैं जो अभी मैंने समझाया था कि चुम्मकी छेतर रेखा हैं चुम्मकी छेतर में खीचे गए हुए कालपन एक निस्कोंड वक्र हैं जिनके किसी भी बिंदु पर खीची गई इस पर स्रेखा उस बिंदु पर चुम्मकी छेतर की दिसा को प्रदर्शित करती है तो इसका screenshot लें फिर अब चलेंगे कि इन चुम्मकी छेतर रेखाओं में क्या-क्या गुण पाए जाते हैं इनकी क्या-क्या विसेस्ता हैं या इनकी क्या-क्या प्रोपर्टीज हैं उनको समझना है तो पहले आप इसका एक screenshot लें तो बच्चो अब चुमकी छेतर रेखाओं के गुण इस प्रोपर्टीज ओफ प्रोपर्टीज ओफ मैगनेटिक फील्ड लाइन्स अब इनमें क्या-क्या विसेस्ता हैं उसको समझना है तो पॉइंट वाइस करम से समझते चलते हैं अब बच्चो मैं यहां लिखूंगा नहीं क्योंकि वीडियो बहुत लेंदी हो जाएगा समझते चलिए और आप अपनी बुक की सहता से टेक्स्ट बुक की सहता से आप लोग इनको लिख लेंगे मैं चीज है कि इनको आपको समझना है तो बच्चो देखें अभी जो हमने डेफीनिशन लिखी थी उसमें हमने एक बात कही थी कि चुमकी छेतर रेखा के किसी भी बिन्दू पर खींची गई इस पर्स रेखा जैसे मैंने ये बताय था उस बिन्दू पर चुमकी छेतर की दिसा को प्रदर्सित करती है तो आप इसको एक प्रॉपर्टी मान के चलेंगे ये इसके गुण में लिख लेंगे कि चुमकी छेतर रेखा के किसी भी बिन्दू पर खींची गई इस पर्स रेखा उस बिन्दू पर चुमकी छेतर की दिसा को प्रदर्सित करती है जैसे यहां चुमकी छेतर की दिसा देखनी है बच्चो बल रेखा ऐसे जा रही है तो यहां चुम्मकी छेत्र की दिसा इस पर स्रेखा खीच दीजिए अब माली जी यह बल लेखा ऐसे आगे इस तरीके से यहां पर अगर हमें यह देखना है कि यहां चुम्मकी छेत्र किधर है तो यहां पर इस पर स्रेखा खींच देंगे इस तरीके से तो ये दिसा हो गई तो जिस बिन्दू पर चुम्मकी छेतर की दिसा देखनी है उस पर स्रेखा खींचेंगे वही इस पर स्रेखा उस चुम्मकी छेतर की दिसा को नुरूपित करेगी हमें ये बोध हो जाएगा हमें ये जानकारी मिल जाएगी कि उस इस्थान पर उस बिंदू पर चुम्मकी छेतर किस दिसा में आरोपित है कारिक कर रहा है तो ये पहली प्रोपर्टी फिर एक बार फिर सुनें कि चुम्मकी बलरेखा के सोरी चुमकी बल रेखा भी आपको लिखा मिल जाएगा चुमकी बल रेखा और चुमकी छेतर रेखा एक ही बात है लेकिन अब आज कल चलन में चुमकी छेतर रेखा ज्यादा है तो चुमकी छेतर रेखा के किसी भी बंदो पर खींची की इस परस रेखा उस बंदो पर चुम अगर ये दो बल रेखा है या दो छेत रेखा है दो चुम्म की छेत रेखा है अगर काट जाती है मैं अधर समझाता हूँ जैसे हमने एक चुम्म की छेत रेखा ये खींची एक ये खींची एक छेत रेखा ये एक छेत रेखा ये इस तरीके से कभी भी दो छेतर रेखा हैं आपस में नहीं काटेंगी क्यों नहीं काटेंगी बच्चो क्योंकि अगर हम यहां पर कटान बिंदु पर इस पर्स रेखा खींचें तो दो इस पर्स रेखा खिच आएंगी एक इस वाली छेतर रेखा पर और एक इस वाली छेतर रेखा पर इसका अर्थ क्या हुआ कि इस बिंदु पर जो परडामी चुम्मकी छेतर है वो दो दिसाओं में है तो बच्चों ये बिलकुल असंभब बात हो गई कि नेट चुम्मकी छेत्र तो एक ही दिसा में होगा जो परडामी चुम्मकी छेत्र है परडामी चुम्मकी छेत्र दो दिसाओं में कैसे हो जाएगा तो ऐसा संभब इसलिए नहीं है कि दो दिसाओं में परड़ामी चुम्मकी छेत्र हो जाए इसलिए हम क्या कहेंगे कि दो चुम्मकी बल रेखाएं या दो चुम्मकी छेत्र रेखाएं कभी भी एक दूसरे को नहीं काटती है टू मैगनेटिक फिल्ड लाइन्स नेवर इंटरसेट इच अदर ओके बच्चों ये दूसरी प्रोपर्टी हुई तीसरी प्रोपर्टी की बात करते है कि जो चुम्मकी छेत्र रेखाएं वो हमेशा एक बंदवक्र होती है क्या होती है बंदवक्र क्लोज लूप क्लोजड लूप होई देखें बैद्दु तो छेतर रेखाएं जो थी जैसे धनावेश था इससे छेतर रेखा इस तरीक इसे जा रही थी इसमें बंद का कोई प्रस्न ही नहीं था ये बंद होनी लेकिन ऐसा यहां संबब नहीं है कि जो चुमक ये छेतर रेखाएं हैं वो हमेशा बंदवक्र बना किस तरीके से बच्चो जैसे ये मैं इसको हटाता हूँ पहले ये दो पॉइंट समझ में आ गए थे अब तीसरे पॉइंट को समझते हैं कि क्या करती हैं क्लोज लूप बनाती हैं उस बात को समझेंगे अब और इसी में एक बात और लिख देंगे जैसे ये नॉर्थ पॉल है बच्चो यहाँ थोड़ा स्पेस कम मिलेगा चलो मैगनेट छोटी ही बना लेते हैं कैसे कल लेते हैं नॉर्थ पॉल ये बच्चो नॉर्थ पॉल है और ये साउथ पॉल ये ध्यार रखेंगे कि चुम्मक की छेतर रेखा नॉर्थ पॉल से निकलती हुई साउथ पॉल में प्रवेस करती हुई होती है इस तरीके से और यहीं बात खतम नहीं हो गई चुम्मक के अंदर ये बंद बक्र बनाती हुई साउथ से नौर्थ की ओर चलके तब इस तरीके से आएगी बात समझ गए तो ये बंद बक्र बन गया ठीक है? चुम्मक के बाहर नौर्थ टू साउथ चली और चुम्मक के अंदर South to North दच्छिडी धुरूप से उत्री धुरूप की और इस बात का पिशेज दियान रखेंगे और इस तरीके से ये एक बंदबक्र बन गया और इस तरीके से ऐसे North से निकली और South में Enter की और चुम्मक के अंदर South से North की और तो इस तरीके से और भी होंगे इस तरीके से अब ये पूरी नहीं बना रहे हैं इस तरीके से होंगे और इधर आके Enter करेंगे इसका मतलब ये नहीं है बच्चों के ये बंदबक्र नहीं है मतलब है ये इस तरीके से आया है जैसे हम इसको पूरा बनाएं तो इस तरीके से अब हमने महीं छोड़ दिया है इस तरीके से छोड़ दिया है कि ये आगे figure बड़ा होगा और इस तरीके से ये इसमें enter कर रही हैं पूरा बक्र बनाती हुई समझ रहे हैं तो ये न सोचें से निकलती हुई south pole में प्रवेश करती है और चुमक के अंदर south to north fourth point की बात करते है कि चुमक की छेतर रेखाएं चुमक की पदार्थ के अंदर से भी गुजरती हैं जो के हमने अभी ये बताए था इस चुमक के अंदर से भी जा रही थी इस बात को आप fourth point में लख लेंगे क्या लखेंगे कि चुमक की छेतर रेखाएं चुमक के अंदर से भी गुजरती हैं ये हो गया हमारा fourth point ठीक है ना pass through inside the magnet मतलब चुमक के अंदर से भी या चुमक की पदार्थ के अंदर से भी गुजरती हैं ये fourth point में लख देंगे सुलिया होगा आपने वीडियो को pause करके note कर लेंगे fifth point पर चलते हैं कि ये बल रेखाएं चुमक की धुरुब के चुमक का जो चुमक की धुरुब है उससे निकल लेंगी वो निकलेंगी निकलती हुई प्रिवेस करती हुई जो होगी वो किसी भी कोण पर हो सकती है ये नहीं कि एक ही कोण पर निकलेंगी देखिए ये अलग कोण पर निकल लही है ये अलग कोण पर ये अलग कोण पर ये वाली अलग कोण पर ये वाली अलग कोण पर ये वाली अलग कोण पर समझ रहे हैं, अलग-लग कोणों पर निकलेंगी फिफ्ट पॉइंट हो गया, कि ये छेत रेखाएं चुम्मकी धुर्बों से अलग-लग कोणों पर निकलती है ठीक है बच्चों, अलग-लग कोणों पर निकलने वाली बात हो गई अब एक बात और कि चुमकी छेत्र रेखाएं ध्रोबों पर पास-पास होती हैं देखिए यहां कितनी पास हैं और ध्रोब से दूर जाक साइड्स पर क्या हो गया है दूर-दूर हो गई है ठीक है यह अगली प्रोपर्टी हो गई एक बात और लिख सकते हैं कि चुमकी छेतर रेखाएं जितनी घनी होगी जितनी पास-पास होगी वहाँ चुमकी छेतर उतना ही अधिक तीब्र होगा ज्यादा सक्तसाली होगा यानि चुमकी छेतर की तीब्रता वहाँ पर ज्यादा होगी जहाँ पर छेतर रेखाएं तो हम यह कह सकते हैं कि यहाँ अब दूर हैं के पास हैं कंपेर करके ही पता लगेगा एक छेत्र ऐसा है तो बच्चो यह strong magnetic field हो गया इसकी तो नामें यह अधिक तीब्र है strong magnetic field और यह कैसा हो गया बीक field ठीक है यह दुरवल छेत्र और यह प्रवल छेत्र हो गया क्योंकि जितनी जाद है पास तीब्रता उतनी ही अधिक यह बात ध्याँ रखेंगे एक बात और एथ पॉइंट में कि चुम्म की छेत्र रेखाओं के लंबुबत एक आंक तल से गुजरने वाली छेत्र रेखाओं की संख्या जैसे यह बल लेखाओं छेत्र रेखाओं जा रही थी जैसे यह छेत्र रेखाओं जा रही हैं बच्चों हमने इसके लंबुबत एक तल खींचा और वो एक आंक छेत्र रेखाओं की संख्या है वो उस इस्थान पर चुम्म की छेत्र की ती व्रता को प्रदर्शित करती है चुम्म की छेत्र की ती व्रता के बरावर होती है एक बार फिर सुनेंगे इसको और आप नोट कर लेंगे इस बात को कि चुम्मकी च्छेतर रेखाओं के लंबवत एकांक च्छेतर फल से गुजरने वाली च्छेतर रेखाओं की संख्या उस इस्थान पर चुम्मकी च्छेतर की तीवरता को प्रदर्शित करती है एक तरीके से चुम्मकी छेतर की तीवरता को हमने डिफाइन कर दिया है बच्चो ठीक है ये point समझ में आ गया होगा कि एक आंग छेतर फल और लंबबद छेतर रेखाओं के और उससे गुजनने वाली छेतर रेखाओं की संख्या वही क्या हो गई चुम्मकी छेतर की तीवरता अब देखें बच्चो अगर छेतर रेखाएं अब जो हमारा magnetic field है चुम्मकी छेतर रेखाएं क्या कर रही है बच्चो चुम्मकी छेतर रेखाएं चुम्मकी छेतर को प्रदर्शित कर रही है ठीक है न किसको प्रदर्शित कर रही है चुम्मकी च्छेत्र को तो अब देखें जो हमारा चुम्मकी च्छेत्र है वो एक समान भी हो सकता है असमान चुम्मकी च्छेत्र भी हो सकता है तो पहले हम बात करेंगे असमान चुम्मकी च्छेत्र यह सब गोडों में चला है वच्चों आप पॉइंट डाल डालके लिखते चले जाएंगे असमान चुम्मकी छेत्र कौन सा होगा असमान चुम्मकी छेत्र अभी हमने बताय था कि छेत्र रेखाएं पास पास होती है तो छेत्र प्रवल होता है दूर दूर होती है तो छेत्र बीक हो जाता है कमजूर होता है वहाँ तो असमान चुम्म की छेत्र क्या होगा जहां छेत्र रेखाएं समान दूरियों पर नहों जैसे फिर पास पास ऐसे कर सकते हैं तो देखें कहीं पास पास हैं कहीं दूर दूर हैं तो यह छेत्र हमारा कैसा हो गया असमान चुम्म की छेत्र अब अगर पास पास भी हैं वो सोरी बरावर दूरि पर भी है लेकिन एक दिसाम में नहीं है इस तरीके से दूरि बरावर है लेकिन दिसाइं अलग-लग है मुड़के अलग-लग दिसाओं में जा रही हैं तो भी यह कैसा चेत्र हो गया असमान चुम्म की छेत्र हो गया बात समझ रहे हैं ऐसे हो कोई बल रेखा है धर जा रही है कोई छेत्र रेखा कोई छेत्र रेखा ऐसे जा रही है तो ये छेत्र भी कैसा हो गया असमान चुम्म की छेत्र ठीक है न? अब ये और किलियर हो जाएगा जब आप देखेंगे समान एक समान चुम्म की छेतर क्या होता है तबी बात एकदम किलियर हो जाएगी एक समान चुम्म की छेतर के लिए जरूरी है कि छेतर रेखां एक दूसरे के समानतर हों और समदूरस्थ हों कैसी हों समानतर और समदूरस्थ यानि बरावर दूरियों पर समदूरस्थ होनी चाहिए जैसे यह समानतर है इनके बीच की दूरी है वही इन नोनों के बीच की दूरी है वही इन नोनों के बीच की दूरी है वही इन नोनों के तो सभी रेखाओं के बीच की दूरी एक ही है और सब एक दिसामे हैं तो ये वाला फिल्ड वच्चो कैसा हो गया एक समान चुम्मकिय छेत्र कैसा हो गया ये मैं हाँ देखता हूँ एक समान चुम्मकिय एक समान चुम्मकिय छेत्र इसको क्या कहते हैं यूनिफोर्म मैंगनेटिक फिल्ड यूनिफॉर्म मेगनेटिक फिल्ड ये नॉन यूनिफॉर्म था ये कैसा था? नॉन यूनिफॉर्म मेगनेटिक फिल्ड नॉन यूनिफॉर्म मेगनेटिक फिल्ड ठीक है बच्चों? तो इसका एक screenshot ले ले तो बच्चो आपने screenshot ले लिया होगा तो देखें चुम्मकी छेतर रिखाओं के गुण भी हमने सीख लिये और इन चुम्मकी छेतर रिखाओं की जाब properties पढ़ रहे थे तो बच्चो एक सब्द आया था चुम्मगी छेतर की तीवरता तो आप अलग से चुम्मगी छेतर की तीवरता भी लिख सकते हैं मैंने बताय था कि किसी बिंदो पर यैसे चुम्मगी छेतर की तीवरता कितनी होगी तो उस बिंदो के चारों और एकांग छेतर फल लंबवथ एकांख अनुपरस्थ परिछे च्छेत्रफल से गुजरने वाली चुमकि च्छेतर रेखाओं की संख्या के बराबर होती है उस बिंद पर चुमकि च्छेतर की तीवरता तो आप उसको डिफाइन कर लेंगे कि चुम्मकी छेत्र के अंदर किसी बिंदु पर चुम्मकी छेत्र की तीवरता उसके चारों और एकांक अनुपरस्थ परिछेत्र फल से गुजरने वाली छेत्र रेखाओं की संख्या के बराबर होती है इसको आप एक अलग से लिख लेंगे ये एक महतुपून बिंदु है तो बच्चो आज के लेक्चर में केवल इतना ही आज हमने सीख लिया चुम्मकी छेत्र क्या है चुम्मकी छेत्र को प्रदर्सित करने के लिए फैराडे ने चुमकी छेत्र रेखाओं की संकल पुना की थ तो मिलते हैं कल अगले लेक्चर में एक नए टोपे के साथ ओके थेंक्यू फूर वोचिंग